नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से लगातार महागठबंधन जो है वो विपक्ष जो है वो जमकर सत्ता पक्ष पर हमला बोल रहा है, क्योंकि बिहार में एनडीए की सरकार की जीत हुई। आपको बता दें कि 125 सीट जीतकर एनडीए ने बहुमत के साथ बिहार विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की है। लेकिन इसके बाद से लगातार 16 नवंबर को nitish kumar ने बिहार के सातवीं बार मुख्यमंत्री पद के तौर पर शपथ ली और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि अब विधायकों का शपथ ग्रहण का जो ये समारोह है वो अंदर बिहार विधानसभा के बाहर अभी हम खड़े हैं और अंदर में बिहार विधानसभा में कल और आज दोनों मैं आपको बता दूं, क्योंकि 23 नवंबर और आज 24 नवंबर को बिहार विधानसभा में विधायक जो है वो शपथ ग्रहण कर रहे हैं। तो वही मैं आपको बता दूं कि फिलहाल अभी हम खड़े हैं बिहार विधानसभा में, बिहार विधानसभा के बाहर खड़े हैं अभी हम सड़क पे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे लगातार आप देखें गाड़ियों का काफिला जो है, गाड़ियों का जो ये आना जाना सिलसिला है वो लगातार चल रहा है। वो आपको बता दूं, आप देख सकते हैं लगातार गाड़ी बाहर आ रही है, तमाम विधायक जो हैं वो अंदर हैं और लगातार कल से बिहार विधानसभा के अंदर जो है वो विधायक जो है वो शपथ ग्रहण कर रहे हैं। और वहीं मैं आपको बता दूं कि 75 विधायक आरजेडी के हैं, तो वहीं 74 जो विधायक हैं वो जो जिन्होंने जीत दर्ज की वो bjp के हैं, तो वहीं तैंतालीस तैंतालीस जो है वो जदयू की सीट जीती है तैंतालीस ने, तो तैंतालीस विधायक जदयू के भी हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि इस बार का बिहार विधानसभा चुनाव जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसलिए भी मशहूर हुआ क्योंकि वो कोविड काल में मनाया गया, कोरोना के इस महामारी के बीच लोकतंत्र का ये पर्व मनाया गया और बिहार में विधानसभा चुनाव को संपन्न किया गया। तीन चरण में मतदान हुए और उसके बाद 10 नवंबर को चुनाव के नतीजे घोषित किए गए। और आज जो है मैं आपको बता दूं, मैं अभी खड़ा हूं बिहार विधानसभा के बाहर और अंदर में जो है वो विधायक जो है वो शपथ ग्रहण कर रहे हैं। और कल से यानी कि तेईस नवंबर से लगातार विधायक जो जिन्होंने जीत दर्ज की इस बार बिहार विधानसभा चुनाव में वो शपथ ग्रहण कर रहे हैं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।